दोस्तो, IPL 2021 पोश्पोंड हो चुका है, BCCI ने ओफिसियल अनौसमेंट कर दिया है, लेकिन अब BCCI ने IPL 2021 के नए शेडूल के लेकर भी बहुत बड़ा अपडेट दिया है, जो कि 31 मैच के बाद बाकी बचे हुए मैच कितने तारीक को होने वाले है, और कौन सी डेट को होन ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलें, तो दोस्तो, जैसा कि IPL 2021 का सीजन बहुत ही बहतरीन जा रहा था, 29 मैच कंप्लीट हो चुके थे IPL 2021 के, लेकिन 30 में मुकाबले में बहुत बड़ी प्रॉब्लम आगे, जो रोयल चैलेंजर, बिंगल के बीच में होने वाला था, तो चन्नाई सुपर किंग में भी कोवीड पोजिट्व पाय गे थे, जिसकी वज़य से ये भी मैच कैंसल कर दिया गया, लेकिन BCCI ने कल अनौस्मेंट की थी, लेकिन ऐस पर शेडूल सारे मुकाबले होने माले है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हु लेकिन वहां की सरकार नहीं मानी और उनको पोश्पोर्ण करना पड़ा, दोस्तो फाइनली अब BCCI मन बना रही है, जून और जुलाई के बीच में IPL 2021 का सीजन हो, अगर सब कुछ सही रहा तो BCCI अनौस कर दी, जून और जुलाई में शेडूल कंफर्म कर देगी, लेकिन अब IPL में जितने भी वोर्सीज प्लेयर खेल रहे थे, अब उनको अनौस कर दे कि सभी खिलाडी अब अपने देश जा सकते हैं, तो सभी खिलाडी जा रहे हैं, लेकिन जून और जुलाई में हो सकता, IPL 2021 का नया शेडूल BCCI अनौस कर दे, अभी तक कंफर्म नहीं हुआ बshore लेकिन जून और जुलाई के मंत में होगा लेकिन अंडया में नहीं होगा, UAE में होगा, क्योंकि इंडया में उस टाइम बारिश चल रहा है और बारिश के टाइम मैच नहीं हो सकता जिसकी वज़य से इंडया के बलकि UAE में में Shedul हो सकता है, वह ही अगर ये भी confirm नही के बाद जैसी वर्ल्ड काप खतम होगा दो या तीन दिन के बाद IPL 2021 के बागी मैचो को BCCI करवा दे लेकिन अभी तक डेट कुछ ऐसा कंफर्म नहीं या BCCI क्या करती है आने वाले टाइम में हमको पता चल जाएगा तो दोस्तो वैसे आपको क्या लगता IPL 2021 का सीजन कौन से या मंत में होना झाये या फिर कंपलेटली कइंसल कर देना चाहिए वाप हमें कमेंट करके जरूर बता तो दोस्तो एस वीडियो करते हुआ अगर आपको वीडियो पसंद आ हैओ तो वीडियो को लाइक करते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आईकाएन दबा देना तै